नमस्कार दोस्तों, सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज हम bped का थर्ड सब्जेक्ट First Semester का आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे और पहले का हमने दो सब्जेक्ट का कर चुका है जिसकी वीडियो अपलोड हो चुकी है। आज हम करने वाले हैं management of physical education and sports and games का। तो पहले मैं इंस्ट्रक्शंस बताऊंगा क्या-क्या होते हैं। आपका ये पेपर टू आवर्स का होता है और सेवेंटी फाइव Marks का होता है। और जैसे कि मैंने पहले ही बताया, तीन टाइप के क्वेश्चन होते हैं, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं पहले very short answer type question. तो ये रहा आपके स्क्रीन में पहला question, concept of sports management, Hindi में है खेल प्रबंधन की अवधारणा। ठीक है, और सेकंड क्वेश्चन आपका डिफाइन लीडरशिप, नेतृत्व को परिभाषित कीजिए। इसमें लीडरशिप के क्वालिटीज़ वगैरह बतानी है, लीडरशिप क्या होता है वो आपको बताना है। और ये आपको जो भी very short answer type question में आपको फिफ्टी वर्ड्स में बताना है। ठीक है, आपका एवरी क्वेश्चन थ्री Marks का होता है। तो आपका थर्ड क्वेश्चन है what is extramural. ठीक है, एक्स्ट्रा म्यूरल होता है और एक इंट्राम्यूरल होता है। इसका मतलब है जो कि आपके, अ, इन शॉर्ट आप कह सकते हो आउटडोर गेम्स। ठीक है, और इंट्राम्यूरल्स में होता है आपका इंडोर गेम्स। ठीक है, और आपका फोर्थ क्वेश्चन है कॉन्सेप्ट ऑफ टूर्नामेंट। तो आपको टूर्नामेंट की कॉन्सेप्ट बताने हैं इसमें, प्रतियोगिता की अवधारणा। ठीक है, और आपका ये फिफ्थ क्वेश्चन है what is budget. तो आपको, अ, जो बजट सेट होता है आपके किसी भी स्पोर्ट्स इवेंट को कंडक्ट कराने के लिए, उस, उसको बजट कहते हैं आपने Physical education में। तो आपको बजट बताना है क्या होता है। ठीक है, टोटल आपके आते हैं very short answer type question में फाइव क्वेश्चन, जिसमें से आपको केवल तीन ही करने पड़ते हैं। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं section B short answer type question की तरफ, जिसमें आपको टोटल सात क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आपको टोटल चार ही क्वेश्चन करने पड़ते हैं। और इसकी Word Limit की बात करें तो टू ट्वेंटी फाइव Word Limit होती है। तो आपका पहला question, write down the purpose and scope of sports management, खेल प्रबंधन के उद्देश्य और क्षेत्र को लिखिए। सेकंड क्वेश्चन है आपका explain essential skills of sports management, खेल प्रबंधन के, खेल प्रबंधन में आवश्यक कौशलों का वर्णन कीजिए। आपका थर्ड क्वेश्चन है discuss the qualities of administrative leaders, प्रशासनिक लीडर के गुणों का वर्णन कीजिए। आपका फोर्थ क्वेश्चन है write down the style and methods of leadership, नेतृत्व के शैली एवं तरीकों को लिखिए। आपने जैसा कि देखा है ज़्यादातर क्वेश्चन किसके ऊपर है, लीडरशिप और स्पोर्ट्स मैनेजमेंट पे, तो इस पे अच्छे से एक टॉपिक रेडी करके तैयार कर लेना। आपका फिफ्थ क्वेश्चन है what is planning and directing, explain in detail, योजना और निर्देशन क्या है, विस्तार से वर्णन कीजिए। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन है discuss the importance and factor affecting time table, आपका सेवन्थ क्वेश्चन है explain the principles of budgeting, budget के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। अब आगे बढ़ते हैं section C long answer type question, जिसमें आपको टोटल क्वेश्चन आते हैं और आपको इसमें से केवल दो ही करने होते हैं। अगर क्वेश्चन Marks की बात करें तो 15 Marks ईच है, यानी आपको 30 Marks का लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आता है। दो क्वेश्चन करने होते हैं और Word Limit कितनी होती है, 475 वर्ड्स, यानी कि आपको 2.5 से 3 पेज लिखना है। तो अब आप क्वेश्चन देखते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है explain the needs and importance of sports management in physical education. शारीरिक शिक्षा में खेल प्रबंधन की आवश्यकता और महत्व का वर्णन कीजिए। आपका सेकंड क्वेश्चन है write an essay on leadership. आपने फिर देखा लीडरशिप के बारे में ज़्यादातर क्वेश्चन आ रहे हैं और स्पोर्ट्स मैनेजमेंट के ऊपर आ रहे हैं। ठीक है, तो थर्ड क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Explain the needs and explain need and importance of purchase and equipment and material in sports. खेल के उपकरण व सामग्री के क्रय की आवश्यकता और महत्व का वर्णन कीजिए। और आपका लास्ट और फोर्थ क्वेश्चन आता है draw the fixture of teams on the basis of knockout tournament. Knockout प्रतियोगिता के आधार पर 12 टीमों का फिक्चर बनाइए। तो ये आपका टोटल क्वेश्चन थे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये previous question paper में आ चुका है और आपके आगे अपकमिंग एग्जाम में भी इंपॉर्टेंट है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि ज़्यादातर क्वेश्चन किस बेसिस पे आए हैं, स्पोर्ट्स मैनेजमेंट और लीडरशिप के ऊपर ज़्यादातर क्वेश्चन आए हैं। तो आपको इनकी इन टॉपिक के ऊपर अच्छे से एक ऐसे रेडी कर लेना है जो कि आपके paper में काम आ सकता है। तो आपको टोटल 3 सब्जेक्ट के question paper मिल चुके हैं। तो आज की वीडियो है यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। Thank you.